नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rahul exam rays पे। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंतर्गत मैं आप लोग के लिए हिंदी और इंग्लिश के मिक्स क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेट लेकर आ रखा हूँ, जो कि ncl exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अगर चैनल पर नया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साइड में दिख रहा है बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं क्वेश्चन की ओर, देखते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्न क्या है। तो दोस्तों क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी शब्द का चयन करें। तो दोस्तों बताइए यहाँ दिए गए विकल्पों में से अस्पृश्यता का शुद्ध रूप कौन सा है। तो बताइए फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पर राइट आंसर होगा आप लोग का ऑप्शन नंबर वन। ठीक है दोस्तों, अस्पृश्यता को ऐसे लिखा जाता है। ठीक है, और अस्पृश्यता का मतलब क्या होता है दोस्तों, छुआछूत। ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी चयन करें। तो यहाँ पर बताइए फ्रेंड्स ज्येष्ठ का शुद्ध रूप कौन सा है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आप लोग का ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, ज्येष्ठ को ऐसे लिखा जाता है, ज्येष्ठ। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, सबसे बड़ा। ठीक है, एल्डेस्ट। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों क्वेश्चन है, यथार्थ में कौन सी संधि है। तो बताइए दिए गए विकल्पों में से कौन सा सही होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग का दोस्तों, ऑप्शन नंबर वन, दीर्घ संधि है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों, निर्वासित का प्रत्यय निम्न में से क्या होगा। तो बताइए यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, निर्वासित का प्रत्यय शब्द कौन सा होगा। दोस्तों यहाँ पर दे रखा है निर्वासित, ठीक है, निधन वासित। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर क्या बन रहा है, लास्ट में इत बन रहा है, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, प्रत्यय यहाँ पर इत होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न दोस्तों, निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है। तो बताइए यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आप लोग का। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, बहुत ईजी है, निर उपसर्ग हो जाएगा। चलिए बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों, महोदय में कौन सी संधि है। तो बताइए यहाँ पर दिए गए विकल्पों में से महोदय में कौन सी संधि है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा दोस्तों आप लोग का ऑप्शन नंबर थ्री, गुण संधि। ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों, निम्न में से अमीय का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। तो बताइए फ्रेंड्स दिए गए विकल्पों में से अमीय का पर्यायवाची शब्द कौन सा होगा। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा आप लोग का दोस्तों, ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, सुधा हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो दोस्तों क्वेश्चन है, निम्न में से कृतज्ञ का विलोम क्या होगा। तो बताइए यहाँ पर दिए गए विकल्पों में से कृतज्ञ का विलोम शब्द क्या होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा दोस्तों आप लोग का ऑप्शन नंबर थ्री, कृतघ्न। ठीक है, और कृतज्ञ का मतलब क्या होता है दोस्तों, एहसान मानने वाला। ठीक है दोस्तों, और कृतज्ञ कृतघ्न का मतलब क्या होता है दोस्तों, एहसान ना मानने वाला। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो के रचनाकार कौन है? तो बताइए फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा कौन है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग का? ऑप्शन नंबर टू, ठीक है, चंदवरदाई। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो दोस्तों क्वेश्चन है मन धन भाव, तो यहाँ पर बताइए इसका संधि क्या होगा दोस्तों? तो यहाँ पर राइट आंसर है दोस्तों आप लोग का मनोभाव, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, मनोभाव। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों यहाँ से इंग्लिश से क्वेश्चन स्टार्ट हो गए। क्वेश्चन है चूज द करेक्ट स्पेलिंग। तो बताइए फ्रेंड्स यहाँ पर अचीवमेंट का सही स्पेलिंग क्या होगा? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आप लोग का? ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही होगा, ठीक है। अचीवमेंट को ऐसे लिखा जाता है A C H I E V E M E N T, ठीक है दोस्तों, अचीवमेंट। अचीवमेंट का मतलब क्या होता है दोस्तों? उपलब्धि। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों चूज द करेक्ट स्पेलिंग। तो बताइए यहाँ पर फॉरेनर की सही स्पेलिंग क्या है? तो बताइए फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग का? ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है दोस्तों, फॉरेनर को ऐसे लिखा जाता है F O R E I G N E R, ठीक है, फॉरेनर। फॉरेनर का मतलब क्या होता है दोस्तों आप लोग को बता दूं, परदेसी या फिर विदेशी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है यहाँ पर हमें बताना है करेक्ट स्पेलिंग क्या है दोस्तों एक्यूरेट का। तो दोस्तों आप लोग एक्यूरेट का मतलब जानते ही होंगे, परिशुद्ध हो गया, ठीक है, यथार्थ हो गया, सटीक हो गया। तो यहाँ पर सही स्पेलिंग क्या हो जाएगा आप लोग का? ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही होगा, ठीक है दोस्तों, accurate, A double C U R A T E, ठीक है, एक्यूरेट। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन है find the correct synonyms to following options. तो बताइए फ्रेंड्स यहाँ पे डियर का करेक्ट सिनोनिम्स क्या होगा, समानार्थक शब्द क्या होगा? दोस्तों आप लोगों ने इसका यूज़ भी किया होगा कि my dear friend, ठीक है, ये वाला डियर नहीं है, उस डियर का मतलब क्या होगा दोस्तों कि जैसे प्रिय हो गया उस डियर का मतलब, लेकिन इस डियर का मतलब क्या है दोस्तों, जैसे यहाँ पर जो बहुत ही महंगा होता है, ठीक है, यहाँ इसका मतलब हो गया जो बहुत ही महंगा होता है, उस चीज़ के लिए यहाँ पर डियर का प्रयोग करते हैं, ठीक है, ठीक है। तो इसका यहाँ पर सिनोनिम क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर हो जाएगा आप लोग का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही, ठीक है, कॉस्टली। ध्यान रखिएगा डियर का सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, कॉस्टली। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है find the correct synonyms to following option. तो बताइए डेलीगेट का यहाँ पर सिनोनिम्स क्या हो जाएगा दोस्तों? दोस्तों यहाँ पर डेलीगेट का मतलब क्या होता है, प्रतिनिधि, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है, डेलीगेट का मतलब क्या हो जाएगा, रिप्रेजेंटेटिव, इसका सिनोनिम्स हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
प्रश्न है he will come on dash Sunday. तो बताइए यहाँ पर सुटेबल आर्टिकल क्या होगा दोस्तों? तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों आप लोग का? ऑप्शन नंबर फोर, नन। दोस्तों अगर कभी भी डे आ जाए तो उसके साथ कोई भी आर्टिकल नहीं लगता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर राइट आंसर जाएगा दोस्तों आप लोग का नन। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन दोस्तों, find the correct antonyms to following option. तो दोस्तों हमें बताना है एबुंडेंस का करेक्ट एंटोनियम्स क्या होगा, यहाँ पर इसका उल्टा क्या होगा। तो बताइए यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों आप लोग का। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को बता दूं एबुंडेंस का मतलब क्या होता है, अच्छी खासी मात्रा में, ठीक है दोस्तों, अत्यधिक मात्रा में। तो इसका उल्टा क्या होगा दोस्तों आप लोग का, स्केरसिटी, ठीक है। स्केरसिटी का मतलब क्या होगा दोस्तों, जैसे हम बोलते नहीं scarcity of water in India, पानी की कमी है इंडिया के अंतर्गत, तो दोस्तों क्या है स्केरसिटी का मतलब कमी, ठीक है। एबुंडेंस का मतलब क्या हो गया, अत्यधिक मात्रा में, अच्छी खासी मात्रा में, ठीक है। और उसका उल्टा क्या हो जाएगा, स्केरसिटी, ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो दोस्तों क्वेश्चन है, तो दोस्तों बताइए यहाँ पर डिस्टिंक्ट का मतलब क्या है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आप लोग का, ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही होगा, ठीक है दोस्तों। डिस्टिंक्ट का मतलब होता है अलग, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन है फॉर्चुनेट का मतलब क्या है दोस्तों, यहाँ पर, यहाँ पर सही अर्थ क्या होगा फॉर्चुनेट का। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आप लोग का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। भाग्यशाली, फॉर्चुनेट का मतलब होता है भाग्यशाली, और इसका एंटोनियम्स क्या हो जाएगा दोस्तों, अनफॉर्चुनेट, भाग्यहीन, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं जो कि आप लोग का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन दोस्तों डिमाइस का मतलब क्या है, तो बताइए फ्रेंड्स दिए गए विकल्पों में से डिमाइस का सही अर्थ क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आप लोग का ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है, मृत्यु। डिमाइस का मतलब होता है मृत्यु, और यहाँ पर इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा आपका, डेथ, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आज के बीस महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि Ncl exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप लोग को आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, वंदे मातरम।